punjabi सीख रहे सभी विद्यार्थियों का punjabi to hindi translation series में बहुत बहुत स्वागत है। और इस वीडियो में हम करेंगे punjabi कक्षा दसवीं साहित्य माला पुस्तक में से श्री guru arjan dev ji का शब्द tu mera pita tu hai mera mata। प्यारे विद्यार्थियों, ये punjabi to hindi translation series है जिसमें हमने इस शब्द को hindi में एक्सप्लेन किया है। पर अगर आप सबने हमारे साथ इस शब्द की punjabi explanation देखनी है या इसके प्रश्न उत्तर करने हैं तो हमने उसकी अलग से वीडियो बनाई है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और मेरा आप सभी से ये निवेदन है कि आप सभी विद्यार्थी उस वीडियो को भी ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आप सबने YouTube channel learn with Harvinder Sir को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें इस तरह के और नए videos पाने के लिए। आओ शुरू करते हैं। तो शब्द शुरू करने से पहले हम श्री guru arjan dev ji के बारे जो हमारी साहित्यमाला पुस्तक में लिखा है उसे पढ़ लेते हैं। श्री guru arjan dev ji सिखों के पांचवें गुरु हुए हैं। आप जी के पिताजी का नाम श्री गुरु रामदास जी और माता जी का नाम माता भानी जी है। श्री guru arjan dev ji ने अमृतसर में श्री हरमंदर साहिब की नींव एक मुसलमान फ़कीर साईं मियाँ मीर से रखवाई। आप जी ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की संपादना की। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में आप जी की सबसे ज़्यादा बाणी दर्ज है। आप जी की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली बाणी सुखमनी साहिब है। अब हम पढ़ेंगे शब्द tu mera pita tu hai mera mata। tu mera pita tu hai mera mata, तू मेरा बंधप तू मेरा भ्राता। इसमें बंधप का अर्थ होता है रिश्तेदार और भ्राता का मतलब होता है बड़ा भाई। तो इसमें परमात्मा से क्या कहा गया? इसमें परमात्मा से कहा गया कहा गया है, हे प्रभु आप ही मेरे पिता हो और आप ही मेरे माता हो, आप ही मेरे रिश्तेदार हो और आप ही मेरे बड़े भाई हो। तू मेरा राखा सबनी थाई तां पौ केहा काड़ा जियो। सबनी थाई का मतलब होता है हर जगह, पौ का अर्थ होता है डर, काड़ा का मतलब होता है चिंता। तो इसका ये मतलब है कि हे प्रभु आपने मेरी हर जगह रक्षा की है और अब मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है और मुझे कोई चिंता भी नहीं है। तुमरी कृपा ते तुध पछाणा, तू मेरी ओट तू है मेरा माणा। ओट का मतलब होता है आसरा और माणा का मतलब होता है मान करने वाली ताकत। तो इसका ये मतलब है कि हे प्रभु आप जी की कृपा से ही मैं आप जी के साथ डूंगी सांझ पा सकता हूँ। आप ही मेरी ओट हो कि मुझे आप जी का ही सहारा है और आप ही मेरे लिए मान करने वाली ताकत भी हो। तुध बिन दूजा अवर ना कोए, सब तेरा खेल अखाड़ा जियो। वैसे अखाड़ा का मतलब होता है खेलने की जगह, बट यहाँ पे अखाड़ा का मतलब है संसार। तो इसका ये मतलब है कि आप जी जैसा कोई दूसरा नहीं है और जो इस जगत संसार का खेल चल रहा है वो आप जी द्वारा ही रचा गया है। कि जगत संसार का खेल है वो आपने ही रचा है। जी जंत सब तुध उपाय, जित जित पाना तित तित लाए।
कि संसार में जो भी जीव जंतु हैं वो आप जी द्वारा ही रचे गए हैं और जिस काम में आप जी की रजा है उस काम में आप सबने सभी जीवों को लगाया हुआ है। सब किछ कीता तेरा होए नाही कीच असाड़ा जियो। असाड़ा का मतलब होता है असाडा, हमारा। तो इसका ये मतलब है कि जो भी संसार में हो रहा है, जो कुछ भी संसार में हो रहा है, वो सब आप जी द्वारा ही किया जा रहा है। इसमें हम संसारी जीवों का कोई जोर नहीं है कि सब कुछ परमात्मा की मर्जी से ही हो रहा है। नाम त्याए महासुख पाया, हर गुण गाए मेरा मन शीतलाया। नाम त्याए का अर्थ होता है नाम सिमरन करना और महासुख होता है सुख से भी ऊपर, जिसे हम कह सकते हैं कि आत्मिक आनंद। हर का मतलब है परमात्मा और शीतलाया का मतलब है शीतल होना, ठंडा हो जाना। कि प्रभु के परमात्मा के नाम सिमरन से मैंने महासुख, आत्मिक आनंद पा लिया है और परमात्मा के गुण गाने से मेरा जो मन है वो शीतल हो गया, ठंडा ठार हो गया है। गुरपुरे वजी वधाई नानक जिता बिखाड़ा जियो। गुरपुरे वजी वधाई का मतलब है पूरे गुरु की कृपा से मन में बधाई प्रकट हुई है, जिसका मतलब है कि गुरु की कृपा से मन में आत्मिक आनंद या आत्मिक उत्साह की हालत है वो प्रबल हो गई है। तो इसका यह अर्थ हो गया कि पूरे गुरु की कृपा से मन में बधाई प्रकट हुई है, आत्मिक उत्साह की हालत है वो प्रबल हो गई है। नानक जिता बिखाड़ जियो, बिखाड़ा का मतलब होता है विखम, जिसका मतलब होता है औखा कोल। और मुझे ऐसे लग रहा है कि मैंने विकारों के साथ हो रहे औखे कोल में जित जीत है वो प्राप्त की है। कि ऐसे लग रहा है कि गुरु की कृपा से मन में जो विकारों के साथ मुश्किल जंग चल रही है, मैंने उसमें जीत प्राप्त की है। तो दोस्तों, ये थी हिंदी ट्रांसलेशन शब्द tu mera pita tu hai mera mata की। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबको ये शब्द बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। पर अगर आप सबने हमारे साथ इस रचना के प्रश्न उत्तर करने हैं तो हमने उसकी अलग से वीडियो बनाई है, तो आप सभी विद्यार्थी उस वीडियो को ज़रूर देखें। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलेंगे आप सबसे किसी और वीडियो में, तब तक दे इजाज़त, सत श्री अकाल।